सब्सक्राइब करिए टूडे स्पोर्ट टिप्स चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट बिजनस और टेकनलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं कुलवन दूरास विगा स्वागत है आपके अपने चलने टूड़े स्पोर्ट टिप्स पर दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि PCS एक्जाम क्या है और कैसे आप PCS ऑफिसर बनकर अपने केरियर को क्या है कि उन्चाहियों तक लेकर जा सकते हैं आ कई सारी पोस्टे हैं जो की विबिन पोस्टे हैं उसके लिए क्या है कि ये एक्जाम लिया जाता है जो पोस्ट होती है जैसे कैणिडेट परिक्षा के अंदर क्या है कि पास हो जाता है उसके बाद क्या है कि कैणिडेट को क्या है कि विबिन जो उच्च स्थर की जो पोस् इसके लावा दोस्तों Assistant Commissioner, वेपार, औरकर, इसके अंदर के अएकी निुक्तिया दी जाती है, नहीं दोस्तो पोस्ट दे दी जाती है, वहीं दोस्तों PCS के अगर फुल फॉम की बात करें तो इसकी फुल फॉम होती है, Provisional Civil Service, जिसको कहाएकी राज्या सिविल सिवा भी एक त दोस्तो ऑप करना होता है वहीं दोस्तों बात कर लेते कि PCS बात कर लेते हैं तो दोस्तों बताना चाहूं है ठीक है यह जो परिक्षा है वो कह कि Бert sleep जो पार्ट के अंदर ली जाती है, पहली होती है प्रारंबिक परिक्षिया, मुख्या परिक्षिया उसके बाद क्याएगी शाक्षात क्या रहे नहीं दोस्तों, इंट्रिव्यू होता है और ये जो सभी जो एक्जाम है, इनका क्याएगी सिलेबस रहता है और हर एक परिक्षा क्या क्याएगी सिलेबस निर्दारित रहता है वहीं दोस्तों, बात करें कि PCS ऑफिसर बढ़ने के लिए क्या है क्या क्या चाहिए याई दोस्तों, इलिजिव्यूटी क्या क्या होनी जरूरी होती है, तो दोस्तों, उसकी बात कर लेते है इसके लिए सबसे पहले आपको क्या है कि जो PCS सुपरिक्षिया है, जो कि एक्जाम है उसके लिए आपको क्या है कि अप्लाई करना होता है जिसके बाद क्या है कि जो PCS एक्जाम है, उसके लिए जो भी graduation degree होना जरूरी होती है वहीं दोस्तो एज की अगर बात करें दोस्तो इसके लिए एज क्या है तो तो दोस्तो बताना चाहूँ कि PCS जो होता है इसके exam के अंदर एज limit क्या है कि हर एक work के लिए कि हिसाब से क्या है कि अलग-अलग होते हैं उनके अंदर क्याएगी नियमन उसार जो है छूट भी दी जाती है और दोस्तो बताना चाहूँ जैसे कि हमने आपको बताया था दोस्तो जो है इसके exam जो है तीन पार्स के अंदर होते हैं सबसे पहला होता है कि प्रारंबिक परिक्षा और दोस्तो PCS जो ओफिसर होता है उसकी सेलली के है कि 15,600 से लेकर 67,000 रुपए प्रती मार्ग जो है उसको सेलली मिल सकती है और उसके सासाथ के है कि सरकारी सुविदाएं भी दी जाती है और दोस्तो बताना चाहूँ इस सेलली के है कि अलग अलग भी हो सकती है स्टेट वाइज वहीं दोस्तों बात करेंगी PCS की पोस्ट कौन-कौन सी होती है दोस्तों पोस्ट होती है असिस्टेंट अकाउंट ओफिसर इसके लवा कमर्शियल टेक्स ओफिसर डिस्ट्रिक मोनीटर, वेलफेर ओफिसर डिस्ट्रिक फूड मार्गेटिंग ओफिसर असिस्टेंड कमिशनर इसके लवा एग्जेक्यूटिव ओफिसर इसके लवा नायाब तैसेलदा डिप्यूटी सुप्रिडेंट ओफ पुलिस डिप्यूटी कॉलेक्टर इसके लवा दोस्तों जो है एग्जेक्यूटिव ओफिसर इसके लवा ब्लोक, डिवलोप्मेंट ओफिसर इसके लवा असिस्टेंट रिजिस्ट्रार ये कुछ जो है ओफिसर पोस्ट होती है जो क्या है कि आप प्राप्त कर सकते हैं बस इसके लिए आपको क्या है कि मैंनत और लगन से क्याई की तयारी करनी होती है आपके आसपास में जो भी coaching center है उनसके आप बाइल पले सकते हैं इसके लावा यूटूब के आप help ले सकते हैं इसके लावा दोस्तो आप क्याई कि आप गर पे रहे कर भी study कर सकते हैं self study भी कर सकते हैं self study के साथ आपके सामने ऐसी वीडियो लेकर आते रहते हैं तब तक के लिए दोस्तो जै हिंद वंदे मातरम